हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fan पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं रात का रक्षक डोगा की ये धमाकेदार कॉमिक्स। Ab Tu Nhi Mai का तीसरा और अंतिम भाग। चलिए शुरू करते हैं। डोगा के सामने बड़ी ही विचित्र स्थिति थी। सुपर हीरो बनकर आज तारकोल आया है, कल लोहा आएगा, परसों प्लास्टिक, तरसों गोली, फिर बारूद, फिर और, फिर कोई और। मुंबई में सुपर हीरोज की भीड़ बढ़ी तो क्या होगा? आज एक यक्स पर्सन मेरे सामने है जिसका उत्तर क्या होगा? कौन देगा मुझे इस जटिल प्रश्न का जवाब? अदरक चाचा। हाँ अदरक चाचा। अदरक चाचा ने अपनी नमाज खत्म की। चाचा, मेरा नाम सूरज सही, मगर जब भी मैं अंधेरों में भटका तो रोशनी आपने ही दिखाई। सूरज अंधेरों में तभी भटकता है जब कोई ग्रहण उसे काला करता है। मेरी सुपर हीरो की इमेज ही वो ग्रहण है चाचा। परेशान मत हो, किसी भी ग्रहण की उम्र बहुत छोटी होती है। तुम केवल इतना याद रखो कि आकाश में सूरज दो नहीं हो सकते। आपने ठीक कहा चाचा, मगर सूरज की रोशनी से चमकने वाले सितारे तो हजार हो सकते हैं। मेरी समस्या वही है। ये तो कोई समस्या नहीं है, क्योंकि सूरज की रोशनी लेकर सितारे चमकते जरूर हैं, मगर ऐसे सितारे जग में रोशनी पैदा नहीं करते, और जो रोशनी पैदा नहीं करते उनका होना न होना कोई मायने नहीं रखता। तुम बेफिक्री से अपना काम करते रहो। चाचा ने कहा है कि मैं बेफिक्री से अपना काम करता रहूं। चाचा ने ठीक ही तो कहा है। फिर मैं तारकोल के आगमन से व्यग्र क्यों हो रहा हूं? इस व्यग्रता को अब मैं उससे अपनी अगली मुलाकात में ही धराशायी कर दूंगा। डोगा ने अल्ट्रासोनिक विसल बजाई और कुत्ता फौज उसके हथियार और डोगा की ड्रेस ले आई। तब thank you कुत्ता फौज। एक बार फिर सूरज डोगा बन चुका था। एक बार फिर डोगा अपराधियों के बीच उनका काल बनकर जा धमका था। नहीं डोगा, खबरदार, अगर तुमने कोई हरकत की तो मैं इसे गोली मार दूंगा। खुद डोगा ने ही उसे गोली मार दी। च्यूं आ, तुम्हारा काम मैं आसान कर देता हूं। खुद डोगा ने ही उसे गोली मार दी। च्यूं आ, अब तो मैं हरकत कर सकता हूं। च्यूं च्यूं च्यूं। अब तेरी बारी है, अब तुम्हारी बारी है डोगा। ताड़ ताड़ ताड़। ओ तू तारकोल, तू यहां भी पहुंच गया। जिंग जिंग, हर उस जगह पहुंचूंगा जहां अपराध पहुंचेगा। यहां पर तूने एक निरपराध व्यक्ति को गोली मारकर मौत की नींद सुला दिया है, जिसका कसूर केवल इतना था कि डाकू उसको अपना कवर बनाकर उसकी कनपटी पर पिस्तौल रख यहां लूटपाट करके भाग निकलना चाहते थे।
तू अपने आप को सुपर हीरो कहता है, मगर तुझमें और मुझमें यही एक फ़र्क है तारकोल। तड़ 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 तड़। तू एक अपराधी को निरपराध बता रहा है। जिंग जिंग जिंग। तेरी नज़रें एक अपराधी और निरपराध का फ़र्क ही नहीं ढूंढ पा रही तो तू सुपर हीरो क्या खाक बनेगा? उस आदमी की मौत पर बिलबिलाना छोड़, वो भी उन्हीं का आदमी था। अब नादानी छोड़, इस घूसे को मेरी चेतावनी समझ और वापस लौट जा। निर्दोष और निरपराध का फ़र्क तो मुझे भी नहीं मालूम होगा। निर्दोष और निरपराध का फ़र्क तो तुझे भी नहीं मालूम होगा। अगर वो अपराधी था तो उसके अपने ही साथी उसे कवर क्यों करते? कभी कभी क्रिमिनल लोग फुल प्लानिंग करके चलते हैं ताकि आपात की वैसी ही स्थिति आने पर वो अपने ही आदमी को कवर करके उसके सहित भाग सके, क्योंकि दूसरे आदमी के साथ भागने में खतरा है, वो पुलिस को उन लोगों की सूचनाएँ दे सकता है। अपने आदमी के कारण ऐसा कोई खतरा नहीं होता। पुलिस यही समझती रहती है कि अगर उसने उन्हें रोका तो ये लोग एक निर्दोष की जान ले लेंगे। इस इस स्थिति का लाभ उठाकर ऐसे अपराधी बहुत जल्दी बॉर्डर क्रॉस करके समीपवर्ती राज्यों में चले जाते हैं। डाकू ने जिस आदमी को अपना कवर बनाया था, दरअसल वो बेखौफ सा लग रहा था, मगर उसके स्थान पर कोई साधारण व्यक्ति होता तो मौत के डर से उसका रंग पीला, जर्द और चेहरा फक पड़ जाता। उसके विपरीत कवर करने वाला डाकू अधिक घबरा रहा था, क्योंकि उस डाकू के सामने डोगा आ गया था। उसे यह डर सता रहा था कि अगर डोगा इस धमकी से नहीं डरा तो, क्योंकि डोगा कोई पुलिस तो है नहीं। उसकी आँखों में जो डर था, उससे कहीं ज़्यादा डर उस कवर आदमी की आँखों में होना चाहिए था। इसके अलावा एक और ठोस सबूत है जिसने यह साबित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी कि वो आदमी भी डाकुओं का आदमी है। ये देखो, सभी डाकुओं के साथ इस कवर किए गए व्यक्ति की कलाई पर भी बिच्छू का टैटू चिन्हित है। तुम्हारी कलाई पर यह टैटू अंकित नहीं है, लेकिन हो तुम भी इनके ही गैंग के, शायद इनके लीडर, या फिर ये तुम्हारे हायर किए गए डाकू हैं जिन्हें तुमने एक ड्रामा लूट करने के लिए किराए पर लिया है, ताकि ये लूट करे और उन्हें रोकने मैं आऊँ, फिर मुझे रोकने तुम आओ और तुम ये बात साबित करो कि मैंने एक निर्दोष को मारा है। यानी मुझे डोगा के रूप में सुपर हीरो बनने का नहीं, तुम्हें तारकोल के रूप में सुपर हीरो बनने का अधिकार है। थर्ड, इससे पहले वो आदमी भी तुम्हारा था जो कार में हथियार लेकर भाग रहा था और जिसे रोकने की कोशिश कर तुमने सुपर हीरो की तरह की थी। वो सारा ड्रामा भी खुद को सुपर हीरो साबित करने की इसी कड़ी का हिस्सा था।
हकीकत हकीकत ही होती है। तारकोल उर्फ लकड़बग्गे उर्फ सुपर हीरो, क्योंकि अगर वो चोर पुलिस चेज हकीकत होती तो आज का मीडिया इतना फास्ट है कि कुछ ही मिनटों में हर चैनल पर उस चेज की खबरें प्रसारित हो रही होती। मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि इलाके के लोकल न्यूज़पेपर तक में उस घटना का कोई ब्यौरा तक दर्ज नहीं है। वो इसलिए क्योंकि घटना नकली थी, पुलिस नकली थी। जब यह सब नकली था, एकदम ड्रामा, तो तू सुपर हीरो कैसे असली हो सकता है? तू भी नकली है तारकोल, अपने चेहरे की तरह एकदम नकली। हो तू खाम्बे, गुरु हनुमान के तीन हत्यारे शिष्यों में से एक। तू सुपर हीरो बनकर मेरे दिमाग को कंफ्यूज करने निकला था, ताकि या तो मैं डोगा ना बनूं या फिर तुझे भी सुपर हीरो मानकर मनमानी करने का अधिकार दे दूं। चाल तो बहुत ऊंची थी, मगर डोगा भी चीज है पहुंची हुई। इसलिए तो मैं तुझे बार बार कह रहा था कि तू सुपर हीरो मत बन। सुपर हीरो की राह में बहुत सारे पापड़ बेलने पड़ते हैं। तू पापड़ बेलना तो दूर, पापड़ों का आटा तक गूंदने के लायक भी नहीं लगा मुझे। ताड़। अब जब मेरे चेहरे से नकाब उतर ही गया है डोगा, तो फिर मैं इस लड़ाई को तेरी आखिरी लड़ाई बना दूं। तू लड़ाई में मुझसे जीत नहीं पाएगा। ताड़। गुरु हनुमान ने मेरे शरीर में स्टैमिना यानी सहन शक्ति की इतनी ताकत भरी है जो मुझे तेरे आगे झुकने नहीं देगी और तुझे मेरे आगे टिकने नहीं देगी। उसी गुरु को गुरु दक्षिणा में मौत के सुपुर्द कर दिया तुमने। अब डोगा तुझे मौत देगा। धाड़। अपना स्टेमिना दिखा तो जरा। खनाक। हुम्फ। बाहर से गुजरती कार का पहिया उसके ऊपर से गुजरता चला गया। कोई सामान्य व्यक्ति होता तो उसका शरीर कई स्थानों से खून उगल बैठता, मगर खाम्बे उठकर खड़ा हो गया था। वो तो कार थी डोगा, ट्रक भी ऊपर से गुजर जाता तो मुझे खरोंच तक ना आती। अब सोच तेरे वारों का मुझ पर क्या असर होगा। ओ, बॉडी तो अच्छी है तेरी। मेरी बंदूक का असर तो इस पर होगा ही। च्यूम। नहीं होगा डोगा, गोली का असर भी नहीं होगा। गुरुजी ने इस खाल को बुलेट प्रूफ सा मजबूत बना दिया है। तेरी जान तो मैं तेरे हलक में हाथ डालकर भी निकाल लूंगा खाम्बे। चल फिलहाल ये खंबा ही तुझ पर धराशायी करता हूं। च्यूम च्यूम च्यूम। खाम्बे, खंबे ने तेरी खोपड़ी की हालत पतली कर दी है। तेरी बाकी सेहत व स्टैमिना का कबाड़ा मेरी ये ठोकरें कर देंगी। तू मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा डोगा। थोड़ी देर बाद सड़क पर म्यूनिसिपैलिटी की एक गाड़ी जाती दिखी। गर्र।
खाम्बे का हश्र देखने के बाद तुम दोनों उसमें कूड़ा नहीं था, खाम्बे था। खाम्बे का हश्र देखने के बाद तुम दोनों कहीं डोगा के नाम की सुपारी वापस तो नहीं देने की सोच रहे? सवाल ही पैदा नहीं होता। ये कहानी तो समाप्त हुई, मगर अभी बहुत कुछ है। पढ़ते रहिए डोगा के एक के बाद एक रोमांचक धमाके। समाप्त। अगर नागराज महानगर में नहीं है आज तो मत समझो शैतानों कि हो गया यहाँ तुम्हारा राज, क्योंकि तुमको मिटाने के लिए यहाँ मौजूद है छोटा नागराज। देखने में छोटे लगे पर घाव करे गंभीर, छोटे छोटे सुपर हीरोज की बड़े बड़े विलनों से गरजदार टक्कर। Raj Comics का यह विशेष सुपर विशेषांक शीघ्र आपके पास आ रहा है। दिल छोटा ना करे, इंतजार करे। हा हा हा। समय को स्लो मोशन में करके इस लाल मानव के हाथों से इस पावर क्यूब को छीनना आसान सी बात है। अब इसकी शक्ति से मैं पूरे ब्रह्मांड का समय स्थिर कर दूँगा, घड़ियों का चलना रोक दूँगा और फिर पूरे ब्रह्मांड को यह पता चल जाएगा कि अब समय मेरे कब्जे में है। अब मैं समय हूँ। रुक जाएगा पूरे ब्रह्मांड का समय और रुक जाएगी सारी प्रगति। फिर क्या होगा? जानने के लिए पड़े Raj Comics द्वारा प्रकाशित घड़ी की सुइयों को रोक देने वाले इस कॉमिक विशेषांक को। लो मामा, मैं भी आ गया आपकी जुर्म की दुनिया में। अब मैं भी करूँगा जुर्म और उतारूँगा आपका कर्ज। क्या अब परमाणु भी अपराध करेगा? Raj Comics में वंडरमैन परमाणु का रोमांचक कॉमिक विशेषांक। दुगराही नाम के इस शैतान ने यह दावा किया है कि ये पहले जंगल को और फिर पूरी पृथ्वी को निगल जाएगा। अब मैं ये दावा करता हूँ कि इस शैतान का अंत मेरे हाथों होगा, क्योंकि हूँ मैं भी रक्षक। Raj Comics में जंगल के जल्लाद कोबी और भेड़िया का रोमांचक कॉमिक विशेषांक। तूने घात लगाकर वार किया, एक रिश्ते की जान ली, मैं छुपकर वार नहीं करूँगी। जल्दी ही आएगी तेरी मौत तेरे सामने। Raj Comics में थ्रिल और सस्पेंस का रोमांचक कॉमिक विशेषांक। अब नहीं बचेगा, डोगा से मरवाऊँगा। Raj Comics में पढ़िए रात के रक्षक डोगा के बारूद का एक और रोमांचक धमाका और इस सीरीज का अगला कॉमिक्स। मैं जिम नहीं जा सकता, मैं अपना मास्क नहीं उतार सकता, मैं सूरज नहीं बन सकता, मैं चाचाओं से बात नहीं कर सकता, मैं मोनिका से नहीं मिल सकता, तीन दिन से नहाया नहीं, अपनी डोगा वाली ड्रेस उतारूँगा तो मरूँगा। मुझे लग रहा है वो हरदम मेरे पीछे है। उफ, पागल कर देगा मुझे ये गायब चंद। Raj Comics में रात के रक्षक डोगा का दिमाग हिला देने वाला धमाका।
ये सभी कॉमिक्स चैनल पर जल्दी ही अपलोड की जाएंगी। गायब चंद कॉमिक्स चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, तो वो ज़रूर पढ़े। और दोस्तों, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाले कॉमिक्स की अपडेट आपको समय से मिल सके। मिलते हैं फिर किसी अन्य कॉमिक्स में, तब तक के लिए धन्यवाद।